हाय दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पर। मेरा नाम है Vishal Parihar. पिछले दो दिन से आप लोग एक टर्म काफी ज्यादा न्यूज पे सुन रहे होंगे, that is Uber files. ये uber files है क्या? तो सबसे पहले ये जो uber है ना, ये uber वही कंपनी है जो कि आपको टैक्सी सर्विस प्रोवाइड करती है, जैसे कि ओला है वैसी uber है। हम यहां पर uber files गूगल पे अगर लिखते हैं तो हमें न्यूज दिखना शुरू हो जाती है, एक दिन पहले, बीस घंटे पहले, दो घंटे पहले, एक दिन पहले, काफी सारी अपडेट्स हमें यहां पर देखने को मिलती हैं। इन अपडेट्स में हमें देखने को मिलता है एक व्यक्ति है यहां पर जिसको ये पकड़ा जा रहा है, लिखा हुआ है theuberfiles how 2014 यानी कि 2014 Delhi Rape case unfolded. मैं आपको एक कहानी बताता हूं। ये जो uber का uber कंपनी थी और 2014 की एक बात है। बात यह है कि 2014 में जो व्यक्ति है, इस व्यक्ति का नाम है शिव कुमार यादव, है ना। इस व्यक्ति का नाम है शिव कुमार यादव। ये व्यक्ति जो है कैब ड्राइवर था उस वक्त, और 2014 में एक लड़की थी और वो लड़की कहीं से आ रही थी तो वो उस कैब में बैठी हुई थी। तो इस कैब में बैठ के कई बार हमें ऐसा होता है ना कि हम थके होते तो हमें नींद आ जाती है, उसको थोड़ी सी नींद आ गई, उसको झपकी लग गई। इतने में जब तक उसकी आंख खुली तो उसको पता चलता है कि ये व्यक्ति वहां पर उसके पास में वहीं बैठा हुआ है और कपड़े उतार रहा है। और जब उसने चिल्लाने की कोशिश करी, बाकी जिस तरीके से बचने की कोशिश करी, इसने उसे पकड़ा और जबरदस्ती इस व्यक्ति ने उसका रेप किया। अब रेप करने के बाद क्या हुआ कि अच्छी बात यह रही कि उसने उसको छोड़ दिया उसके घर पर, लेकिन लड़की बिल्कुल डरी रही, डरी नहीं। अच्छी बात यह रही उस लड़की ने केस फाइल किया, केस फाइल किया इसके अगेंस्ट। तो जब इसके अगेंस्ट केस फाइल किया तो uber कंपनी ने अपना पल्ला झाड़ दिया, क्या कहते हुए कि जो व्यक्ति है इस व्यक्ति के ऊपर पहले से ही पहले से ही कई सारे ऐसे चार्जेस जो है लगे हुए हैं, ये रिपीटेड ऑफेंडर है, इसके क्या है इस तरीके के ऑफेंस करता रहा है। तो अगर ये रिपीटेड ऑफेंडर है तो आपने इसे रखा क्यों हुआ है? बट uber कंपनी ने क्या किया, ऐसे अगर कभी कोई भी घटना होती है तो फिर वो जो लोकल पुलिस होती है या फिर लोकल जो गवर्नमेंट होती है उसके ऊपर ये पूरा का पूरा मर देते कि इनकी वजह से ऐसा हुआ, आप लोगों ने ध्यान क्यों नहीं दिया कि कहीं भी हमारी कोई घटना हो रही है तो पुलिस क्या कर रही थी, है ना। ओके, तो यहां तक ये ऐसा करके होता रहा। हालांकि पुलिस ने उसे पकड़ लिया और बाकी वो कार्रवाई होती रही, चलती रही, दिल्ली हाई कोर्ट में चीजें चलती रही, बट uber कंपनी ने अपने अपना पलड़ा ऐसे झाड़ने की कोशिश करी। ये जो हमारी uber files वाली बात है ना, असल में हुआ क्या है, जो न्यूज़पेपर है आप सुनते हैं the Guardian, the Guardian newspaper, तो the guardian newspaper ने एक रिपोर्ट निकाली है और रिपोर्ट इसी uber कंपनी में काम करने वाले एक व्यक्ति ने पूरा का पूरा बताया है कि इस कैसे ये कंपनी जो है हर तरीके से हर तरीके से अपने ऐसे काम करते हैं जिसमें पैसों की हेराफेरी करना और किस तरीके से कोई केस हो जाता है अगर, तो उस केस में क्या अपना पल्ला झाड़ लेना, कस्टमर से कोई लेना देना नहीं है, इस तरीके की चीजें करना, ये इस व्यक्ति ने बताया। नहीं, मैं बता देता हूं, the Uber files are a leaked database है उबर्स एक्टिविटी, जो uber की एक्टिविटी रही है इन अबाउट 40 कंट्रीज में 2013 से लेकर 17 तक का ये पूरा पूरा जो डेटा है ये लीक कर दिया है इस व्यक्ति ने, जो कि फॉर्मर सीनियर एग्जीक्यूटिव था, नेम है मार्क मैगन, जिसने ये भी एडमिट किया है कि पार्शियल लेवल पर वो भी इन सारी एक्टिविटी में इन्वॉल्व था, उन्हीं के साथ में था, क्योंकि उसने वहां पर काम किया। बाकी उसने अडेप्ट कर, अब मतलब सब पूरा करके एकदम पब्लिश कर दिया। तो गार्जियन न्यूज़पेपर ने सब पूरा पब्लिश किया। हुआ क्या कि ये सब कुछ होता रहा, तो फिर क्या किया गया, अब ये सब कुछ तो यहां चलता जा रहा था, अपने देश में इतनी जल्दी सबको एक न्याय कहां मिलता है, चीजें चलती गई। uber थी, uber पे बैन वैन लगाया गया कुछ टाइम के लिए, uber बैन लगा दिया कि आपने ऐसे कैसे लाइसेंस दे दिया ऐसे व्यक्ति के ऊपर, आपने बैकग्राउंड वेरिफिकेशन करते हो कि नहीं करते हो, चेक करते हो कि नहीं करते, कोई व्यक्ति जो रिपीटेड ऑफेंडर है उसको ड्राइविंग लाइसेंस मिल रखा है, उसको नौकरी मिल रखी है, ऐसे कैसे मिल रही है, तो ये जिम्मेदारी कौन लेगा, uber ही तो जिम्मेदारी लेगी। तो बैन वैन किया गया, रुका गया। अभी सब कुछ यहाँ पर चल रहा था, बट उतने में क्या हुआ, वो लड़की उसने देखा कि यार यहाँ सब कुछ तो ऐसा कोई सुनवाई नुवाई कोई खास होती नहीं है, क्योंकि होती है तो फिर वो चलती जाती है, कोई फर्क नहीं पड़ता। वो चली गई यूएस की कोर्ट में, उसने केस फाइल कर दिया यूएस की कोर्ट ने। जब यूएस के कोर्ट में केस फाइल हुआ तो अब क्या होता है कि वो बड़े लेवल की बात हो गई, कंपनी यूएस की ही है, इंडिया में डायरेक्टली यूएस से नहीं आई थी, बट कंपनी ये यूएस की है। तो जब वहां पहुंचे तब क्या हुआ दोस्तों, फिर उधर ये ऑफेंड और जितने भी था, जो जो व्यक्ति था उसके ऊपर कार्रवाई वगैरह सब कुछ हुआ। तब एक सोल्यूशन निकाला गया। सोल्यूशन में ये बात बोली गई, दिखाते हैं यहाँ पर, सोल्यूशन में ये बात बोली गई कि इसमें क्या है कि एक कोई ऐसा बटन होना जरूरी है जिसमें, जैसे कैब में अगर आप जाते हो तो एसओएस का जो आ, बटन होता है, एसओएस बटन, ये एक बटन होता है कि अगर कभी किसी को व्यक्ति को लगता है कि वो कैब में है और वो परेशानी में आ सकता है, चाहे वो महिला हो चाहे वो पुरुष हो, तो एसओएस का वो बटन दबा सकते हैं। और एसओएस का बटन दबाने से आसपास में जो भी पुलिस स्टेशन होगा वो पुलिस स्टेशन से पुलिस वहां पहुंच जाएगी, उस तक वहां खबर हो जाएगी। लेकिन बाद में ये पाया गया, या रिपोर्ट में ये पता चल गया कि मैक्सिमम जगह जो एसओएस का बटन है वो काम ही नहीं करता है। तो फायदा क्या हुआ इस एसओएस के बटन से, ये ये काम ही नहीं करता। इसके अलावा जो फाइल में बातें लीक हुई हैं वो ये बातें लीक हुई हैं कि uber जो कंपनी है ना, ये कंपनी अपने बहुत सारे ऐसे काम करती है जिससे कि टैक्स बचा लेती है, टैक्स चोरी कर लेती है, किसको कहां पैसा भेजना है, कहां से क्या करना है, सारे जो काले काम होते हैं ना जिस तरीके के, वो सारे के सारे काम ही uber कंपनी करती है, जो कि इस फाइल में ये चीजें लीक हुई हैं।
यह भी बताया गया इनके पास एक क्विक स्विच टाइप का भी एक ऐसा कुछ है, uber किल स्विच जिसका नाम है uber किल स्विच। एग्जाम्पल के तौर पर एक बिल्डिंग है फॉर एग्जाम्पल, जहां पर सारे के सारे काम होते हैं, है ना, वो बिल्डिंग है जहां पर सारे काम होते हैं, इस तरीके के काले काम सारे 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 होते हैं। तो वहां पर अगर जैसे ही पता चलता है कि जैसे पुलिस रेड करने जा रही है या फिर अथॉरिटीज को कहीं पता चल गया और वो वहां पर उस पर रेड करने जा रही है, तो ये अपने उस बटन को दबा देंगे किल स्विच बटन से, जिससे कि सारा का सारा जो डेटा होगा वो उड़ जाएगा, गायब हो जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पर कोई बिल्डिंग है, बिल्डिंग ही ब्लास्ट हो गई, खत्म बात, जाओ देख लो वहां पर सब पूरा पूरा डेटा ही गायब हो जाएगा, सब किसी को कुछ खबर ही नहीं मिलेगी, कुछ पता ही नहीं चलेगा। अब ये लोग क्या करते हैं, ऐसी चीज का फिर उठाते हैं फायदा कि हमारी बिल्डिंग थी देखो खराब हो गया, हमारे सिस्टम थे देखो क्रैश हो गया, और उसका इस्तेमाल करते हैं मार्केटिंग में इस तरीके से कि लोगों का कनेक्शन वहां से बन जाए। ये सब कुछ फाइल्स में दिया गया है। तो ये सब कुछ दोस्तों घटना हुई जो हुई है यहाँ पर, हालांकि घटना बहुत खराब थी, तो अब ये सामने इसी वजह से आ गई कि केस तो ये दो पुराना 2014 का केस है। अब ये, ये केस दोबारा सामने इसलिए सामने आ गया क्योंकि ये जो uber files है, वो uber files की ये पूरी की पूरी जो कहानी एकदम से सामने रख दी गार्जियन न्यूज़पेपर के थ्रू, जो वो व्यक्ति था फॉर्मर एग्जीक्यूटिव की जो पोस्ट पे था। अब ये चीज दोस्तों हमारे सामने है। बट अगर मैं फिलहाल अगर अभी आपको बात करूं, ऐसा नहीं कि uber कंपनी है तो आज हम इसकी बात करें तो uber कंपनी सच में बहुत खराब है, 2014 की बात है। और बात एक ये भी होती है कि uber कंपनी ने हालांकि अब चीजें बहुत अच्छी कर दी हैं, क्योंकि मैं आपको बता दूं ऐसा होता है अगर कभी कोई कंपनी है जो मल्टीनेशनल कंपनी होती है ना, तो उसके कई सारे देशों में उसके सारे बिजनेस होते हैं। अगर ऐसा है कि एक, एक कंट्री में उसका जो फीडबैक है वो खराब आ रहा है, तो उसका इंपैक्ट तुरंत दूसरी कंट्री में पड़ेगा, तुरंत तीसरी कंट्री में पड़ेगा, तुरंत चौथी कंट्री, वो कंपनी एकदम से बंद सी हो जाएगी। तो हालांकि uber ने काफी अच्छा काम किया है। अगर आप आज के टाइम पर देखोगे तो uber ने आ, बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर रखा है और अपने देश में तो बहुत तेजी से ये फैल भी रही है uber. ओला है जिस तरीके से, वैसे uber अगर आप देखोगे तो ओला और uber के अलग से स्टैंड बने होते हैं जो एयरपोर्ट्स पर बने हैं स्पेशली, है ना, कि आप वहां जाओगे स्टैंड में, स्पेशली दिल्ली एयरपोर्ट में। तो ये चीज एक अच्छी चीज है। आज के टाइम पर चीजें बेहतर हो चुकी हैं। आज के टाइम पर लोग जिनके पास कैब होती है, तो ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ स्पेशली uber में या स्पेशली ओला में काम करते हैं। और आपके पास अगर एक कैब है, प्राइवेट कैब आपकी, तो आपने उसमें कनेक्ट करवा लिया, दोनों ऐप डाउनलोड करके रखते हैं लोग, और जिसका भी उन्हें बेसिकली सवारी लेनी होती है उस ऐप को ओपन करके रखते हैं। सर्विस अच्छी है, सब अच्छी है, बट फिलहाल की कंडीशन जो सामने वो ये है। अब मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आप में से सभी लोग मुझे बताइएगा आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है। आप भी कैब यूज करते होंगे डेफिनेटली, मैं भी कैब यूज करता हूं, बट हाँ जब आप कैब में जाते हैं तो सतर्क रहना बहुत जरूरी है। किसी भी गाड़ी में जाते हैं सतर्क रहना जरूरी है। आप आंख बंद करके आज भी भरोसा नहीं कर सकते चीजों का, और स्पेशली ऐसी गलती तो कभी नहीं करें कि आप सो जा रहे हैं, आप क्योंकि थके हुए हैं, तो ये चीजों का बड़ा ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है, है ना। भले आज चीजें बहुत एडवांस हो गई, लेकिन फिर भी, फिर भी ध्यान रखना बहुत जरूरी है। अब आप मुझे बताइएगा, चाहे आप ओला में सफर करते हैं, uber यूज करते हैं, क्या ज्यादा यूज करते हैं और आपका एक्सपीरियंस कैसा रहता है। तो ये थी दोस्तों पूरी कहानी जो कि हमारी uber files को लेकर थी, जो हाल ही में लीक हुई है, है ना।
इसके अलावा दोस्तों और आपके दिमाग में कोई डाउट, कोई सवाल हो तो दोस्तों मुझे जरूर बताइएगा। इस पर डेफिनेटली आर्टिकल आने वाला होगा, मोस्ट प्रोबेबली कल आ जाएगा, तो हम डिटेल डिस्कशन जो इसका और भी मतलब एडिशनल कुछ बातें होंगी जो ऐड होंगी तो दोस्तों हम वो भी करेंगे। बाकी सेशन में कुछ अच्छा लगा हो तो बढ़िया एकदम बताइएगा और लाइक बटन में प्रेस करके मेरे को बताइएगा कुछ न्यूज, कुछ इंफॉर्मेशन, नॉलेज आपको यहाँ पर सीखने को मिली है। एक मुझे एडवाइस चाहिए आप लोगों से, मैं बिल्कुल एडवाइस बोलूंगा, क्या करना चाहिए अगर कभी कोई व्यक्ति किसी कैब में जाता है तो उसके लिए कुछ एक बात दो बात जो आप बताना चाहो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आपकी एक बात को सुनकर हो सकता है किसी और को सलाह मिल जाए, सीख मिल जाए। तो मैं चाहता हूं आप मेरे सभी लोग उसका कमेंट करके जवाब जरूर देंगे। बाकी सेशन को अगले सेशन में मिलते हैं आपसे, इस सेशन को करते हैं खत्म। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत। Thank you.